कौन है अतिक एहमद और अश्रफ को मारने वाले हत्यारे जिन्होंने पुलिस के सामने दस सकेंड में माफिया और उसके भाई का कर दिया कतल कर दिया उनका काम तमाम मिली जानकारी के मुताबिक तीनों हत्यारे कई बार जेल भी जा चुके हैं और जेल में ही तीनों की दोस्ती हुई थी अतिक और अश्रफ की हत्या करके डॉन बनना चाहते थे माफिया अतिक एहमद और उसके भाई की बीती रात तीन लोगों ने गोली मार कर हत्या कर दी जिसके बाद तीनों ही हत्यारों को पुलिस ने गिरिफ्तार कर लिया है और एक की पहचान लवलेश तीवारी के रूप में हुई है इनकी गिरिफ्तारी के बाद से ही चर्चा का बाजार गर्म है कि आखिर ये तीनों लोग कौन है और इनोंने सरेयाम माफिया की गोली मार कर हत्या कर दी वही लवलेश तीवारी के लवलेश के भाई वेद ने मीडिया से बात करते हुए कई खुला से किये है उन्होंने बताया कि लवलेश को नशा करने की आदत है वर नशा करने का आदी है इसके अलावा उसके भाई ने बताया कि लवलेश के उपर पहले से चार आपराधिक मामले दर्ज है करीब तीन से चार साल पहले वो लड़की को थपड मारने के आरोप में जेल गया था बूरी आदतों की लगी हुई थी उसको लट लवलेश के भाई ने बताया कि उसे लगबक सभी बूरी आदतों की लट लगी हुई थी वह घर पर भी बहुत का माता था माता पिता और भाई उसे ज्यादा संबंद नहीं रखते थे वह कट्रा में एक किराय के मकान में रहता था खबरों के मुताबिक लवलेश एक मध्यम परिवार से तालूक रखता है जिसके पिता एक स्कूल बस चलाते हैं जब माता पिता ने टीवी पर बेटे को अतिक पर फाइरिंग करते देखा तो वे अपने होश खो बैठे जाहिर सी बाते कोई भी माता पिता अपने बच्चे को ऐसा कारे करते हुए बिलकुल सक्ते में ही आ जाएंगे जानकारी के मुताबिक लवलेश बांदा का रहने वाला है और उसने लखनव यूनिवर्सिटी से में अड्मिशन लिया था लेकिन वह पहले साल में ही फेल हो गया और पढ़ाई छोड़ दी थी जिसके बाद वह गलत संगत में पढ़ गया लवलेश के अलावा सनी और अरुन मौर्य भी अतीक और अश्रफ के भाई पर ताबरत और गोलिया बढ़सा रहे थे जो कि वीडियो में देखा जा सकता है शनी उत्तरपरदेश के हमीपोर का रहने वाला है और अरुन मौर्य कास गंज का रहने वाला है वही अब पुलिस के मताबिक अतीक और अश्रफ पा गोली चलाने वाले तीनों आरोपियों का पुराना अपराधिक एतिहास रहा है पुलिस इस बात की जांच में जुटी है कि इनकी आपस में कैसे पहचान हुई क्या इनके पीछे किसी बड़े गैंग का हाथ है पुलिस इन सवालों का जो जवाब है वो तलाश कर रही है वहीं तीनों आरोपियों ने पुलिस को बताया कि अधिक एमत का पाकिस्तान से कनेक्शन था उसने और उसके गैंग के लोगों ने तमाम बेकसूर लोगों के हत्या की थी अतिक जमीन हडपने के लिए हत्या करता था और विरोध में गवाही देने वालों को भी नहीं छोड़ता था उसका भाई अश्रफ भी ऐसा ही किया करता था इसलिए हमने दोनों को मार डाला जेल में हुई थी तीनों की दोस्ती खबरों की माने तो तीनों हत्यारों ने कई बार जेल का रास्ता देखा था यानि कि तीनों हत्यारे कई बार देल जेल जा चुके थे और जेल में ही तीनों की दोस्ती हुई थी अतिक और अश्रफ की हत्या करने के लिए वे बेकरार थी क्योंकि वे डॉन बनना चाते थे शु यारी करता है वही दूसरे हत्यारे ने भी खुद का च्छात्र ही अपने आपको बताया कड़े पूच्ताच में तीनों यूवक अपराधिक प्रिष्ट भूमिक के ही निकले हैं तो इसी के साथ मैं लोग एरुमती रेडियो कराईम में आज इतना ही फिर स्थे नई खबर लेकर आपके सामने हाजिर हो जाओंगी तब तक के लिए नमस्कार